Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो प्रीवियस वीडियो में हमने आइकन को सेट किए थे, ओके। अभी इस वीडियो में हम सर्च बार के बारे में बात करने वाले हैं। मैं सबसे पहले आपको स्क्रीनशॉट में समझा देता हूँ। ये जो आपको सर्च दिखाई दे रहा है इसको हम आज के वीडियो में इंप्लीमेंट करने वाले हैं। तो इसको इंप्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको ड्रॉएबल फाइल में इस नेम से आपको एक आइकन क्रिएट करना होगा। तो हम चले जाते हैं प्रोजेक्ट में एंड सबसे पहले ड्रॉएबल को ओपन कर देते हैं। इसमें हम राइट क्लिक कर देंगे एंड यहाँ से हम राइट क्लिक करने के बाद ये जो न्यू दिखाई दे रहा है न्यू पे हम क्लिक कर देंगे एंड यहाँ से वेक्टर असेट पे क्लिक कर देंगे क्योंकि हमें आइकन को सिलेक्ट करना है। तो हम आ जाते हैं वेक्टर असेट में एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है क्लिप आर्ट, मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे हम सर्च करेंगे सर्च के नेम से। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ सर्च। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आइकन शो हो रहा होगा सर्च के नेम से। तो मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। जैसे हम इसको सिलेक्ट करेंगे इसके बाद हमें ओके पे क्लिक कर देना है एंड इसका नेम भी दे देंगे हम सर्च एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे एंड ये जो फिनिश का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पे हम क्लिक कर देंगे। तो आप देखोगे कि यहाँ पे सर्च बार के जो यहाँ पे है आइकन आपको शो हो जाएगा। तो अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले मेन्यू फाइल में जाना है एंड एक मेन्यू फाइल क्रिएट करनी है। तो मैं सबसे पहले मेन्यू फाइल में आ जाता हूँ एंड यहाँ पे राइट क्लिक कर देता हूँ and new and menu resource file. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मेनू। तो हमने यहाँ पे फाइल नेम भी एंटर कर दिया। अभी हम ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। अभी हमें मेनू में जो जो कोड होता है वो इंटर करना है। तो सबसे पहले हमें स्प्लिट बटन पे क्लिक करना होगा। स्प्लिट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे सामने मेनू डॉट एक्सएमएल ओपन हो जाएगा। ओके, तो सबसे पहले मैं इसको थोड़ा रिमूव कर देता हूँ, मीन्स थोड़ा इसको इंक्रीज कर देता हूँ। हाँ, ये होने के बाद अभी हमें सबसे पहले आइटम सिलेक्ट कर देना है क्योंकि हमें सर्च बार को इम्प्लीमेंट करना है। तो हम यहाँ से आइटम सिलेक्ट कर देंगे, आइटम एंड्रॉयड आईडी। ओके, तो सबसे पहले हम सर्च बार को आईडी डिक्लेयर कर देंगे, at the rate ID search. ये होने के बाद हम एंटर कर देंगे एंड यहाँ से हम जो सर्च बार है उसको टाइटल दे देंगे सर्च के नेम से। तो आप देखोगे यहाँ पे सर्च के नेम से यहाँ पे शो हो रहा है। ये होने के बाद हम आइकन सिलेक्ट कर देंगे जो अभी अभी हमने ड्रॉएबल फाइल में सर्च के नेम से आइकन क्रिएट किए थे। ओके, एंड इसके बाद हम शो एज एक्शन, तो देखो शो एज एक्शन क्या होता है, जो हमारा टूल बार है वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट होना चाहिए, ना कि यहाँ इस टूल बार में। ओके, तो इसको रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे, शो एज आइकन कर देंगे। तो शो एज आइकन हम ऑलवेज कर देंगे। इससे क्या हो जाएगा, ये जो टूल बार है यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी टूल बार इम्प्लीमेंट हो चुका है। अभी मैं एक्शन व्यू क्लास कर देता हूँ।
एक्शन व्यू क्लास। यहाँ से आपको सर्च व्यू सिलेक्ट कर देना है, तो मैं सर्च व्यू सिलेक्ट करूंगा। यहाँ से आपको ध्यान में रखना है एंड्रॉयड एक्स यहाँ से आपको सिलेक्ट नहीं करना है, Android dot widget dot search view select करना है। तो मैं इसको यहाँ से एंटर क्लिक कर देता हूँ एंड इसको मैं क्लोज भी कर देता हूँ। ये होने के बाद अभी हमें एक्सएमएल पार्ट तो हो चुका है, अभी हमें जाना होगा जावा पार्ट में। ओके, तो जल्दी से मैं इसको ओपन कर देता हूँ एंड मेन एक्टिविटी में अभी आ जाता हूँ। अभी हम सबसे नीचे चले जाएंगे स्क्रॉल करके एंड यहाँ पे हमें ऑन क्रिएट ऑप्शन मेनू का एक मेथड क्रिएट करना होगा। तो मैं जल्दी से यहाँ पे लिख देता हूँ ऑन क्रिएट ऑप्शन मेनू। तो आप देख सकते हो यहाँ खुद ब खुद कोड आ चुका है। मैं जैसे इस पे एंटर कर देता हूँ यहाँ पे हमारा कोड आ जाएगा। तो अभी इसमें हमें कोड एंटर करते जाना है। तो मैं यहाँ पे गेट मेनू इन्फ्लेटर का कर देता हूँ सबसे पहले, get menu inflater dot inflate R dot menu dot. यहाँ से आपको जो भी मेनू फाइल है वो सिलेक्ट करते जाने है आपको। तो मैं यहाँ से मेनू सिलेक्ट कर देता हूँ एंड इसके बाद आपको एंटर कर देना है। Menu item is equal to menu, यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना again menu dot find item. यहाँ से आपकी जो भी आईडी है सर्च के नेम जो हमने दी थी आपको सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ। ये जो आईडी है यहाँ पे अभी आपको इम्प्लीमेंट करनी है, R dot I D dot menu sorry search. तो आप देख सकते हो यहाँ पे आईडी भी इम्प्लीमेंट हो चुकी है, बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो सबसे पहले हम इस एरर को रिजॉल्व कर देते हैं। आर डॉट मेनू डॉट यहाँ पे हम कॉमा दे देंगे एंड मेनू को पास कर देंगे तो हमारा एरर रिजॉल्व हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो चुका है। अभी हम सर्च के नीचे आ जाएंगे एंड हम सर्च व्यू को भी इम्प्लीमेंटेशन कर देंगे। तो सर्च व्यू एंड इसको नेम दे देंगे search view is equal to menu item dot get action view कर देंगे हम। तो जैसे हम इसको कॉल करेंगे तो यहाँ पे एरर शो होगा। ओके, तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको ये जो बल्ब दिखाई दे रहा है इस पे आपको सिलेक्ट कर देना है एंड इसको कास्ट कर देना है, cast to Android widget dot search view. जैसे हम इसको कास्ट कर देंगे तो हमारा जो भी एरर रहेगा वो रिजॉल्व हो जाएगा। तो आप देख सकते हो अभी हमारा यहाँ पे मेथड क्रिएट हो चुका है। अभी हमें सबसे पहले प्रोडक्ट एडाप्टर डॉट जावा में जाना होगा। तो मैं इस फाइल को ओपन कर देता हूँ एंड इसको मैं सबसे टॉप में चला जाता हूँ एंड यहाँ पे हमें एक प्रोडक्ट क्रिएट करना होगा लिस्ट फुल के नेम से। तो मैं जल्दी से क्रिएट कर देता हूँ प्राइवेट लिस्ट एंड एरे पास कर देता हूँ। यहाँ से मैं प्रोडक्ट लिख देता हूँ, प्रोडक्ट एंड नेम दे देता हूँ मैं यहाँ से list full and semi colon से इसको क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने अच्छे से नेम दी, नहीं दिया था इसलिए मैंने इसको चेंज कर दिया लिस्ट फुल के नेम से। ओके, अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी इसको डिक्लेयर कर देंगे लिस्ट फुल को। जैसे हम M T X and products list को हमने डिक्लेयर किए थे, सेम हमें लिस्ट फुल के डिक्लेयर करना होगा। तो list full is equal to new array list and यहाँ पे हम पास कर देंगे प्रोडक्ट लिस्ट। ये जो लिस्ट दिखाई दे रही है आपको प्रोडक्ट लिस्ट, हम इसमें इसको पास कर देंगे। ओके, एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज देंगे। तो अभी हमारा यहाँ का वर्क हो चुका है, हमने इसको डिक्लेयर कर दिया। अभी हम इसको सबसे पहले इम्प्लीमेंट कर देंगे जो भी मेथड है गेट इन्फ्लेटर के नेम से। तो इम्प्लीमेंट फिल्टरेबल, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एंड्रॉइड डॉट विजिट जो दिखाई दे रहा है फिल्टरेबल, हम इसको सिलेक्ट करेंगे। जैसे हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे एरर शो होगा। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले बल्ब पे क्लिक करना होगा एंड जो भी मेथड है उसको हम इम्प्लीमेंट कर देंगे। तो इम्प्लीमेंट मेथड कर दिया हमने एंड ओके बटन पे क्लिक कर दिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वो मेथड इम्प्लीमेंट हो चुका है जो हमने गेट फिल्टरेबल नेम से किया था। तो हमें सबसे पहले रिटर्न को नल पास नहीं करना है, यहाँ पे एक मेथड यूज करना है फिल्टर यूजर के नेम से। तो हम लिख देते हैं फिल्टर यूजर। तो यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको एक मेथड क्रिएट करना होगा फिल्टर यूजर के नेम से। तो मैं जल्दी से इसको क्रिएट कर देता हूँ मेथड को। तो हम सबसे पहले एंटर कर देंगे and private filter filter user, sorry यहाँ से आपको स्पेस दे देनी है, फिल्टर यूजर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो चुका है। Is equal to new filter user. तो जैसे हम फिल्टर पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने खुद ब खुद मेथड डिक्लेयर हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे खुद ब खुद मेथड इंप्लीमेंट हो चुका है। अभी हमें कोड करना है सबसे पहले, तो हम कोड कर देते हैं फिल्टर रिजल्ट में। तो हम यहाँ पे एंटर करेंगे एंड यहाँ से हम सबसे पहले स्ट्रिंग पास कर देंगे। स्ट्रिंग सर्च टेक्स्ट के नेम से स्ट्रिंग को पास करेंगे। तो मैं नेम दे देता हूँ सर्च टेक्स्ट। ये होने के बाद आपको इज इक्वल टू दे देना है एंड कैर सीक्वेंस को आपको कॉल करना है, char sequence dot to string dot to lower case and इसको भी आपको सबसे पहले क्लोज कर देना है। बट यहाँ पे सिर्फ आपको टू लोअर केस से ही पास करना है, ना कि इसमें आपको कुछ रूट पास करना है। तो हमने गलती से इसको सिलेक्ट कर दिए थे। ओके, ये होने के बाद आपको एक लिस्ट इंप्लीमेंट करना है, लिस्ट एंड जो यहाँ पे हमारा एडेप्टर का नेम है, सॉरी मॉडल्स का नाम है, प्रोडक्ट के नेम से हम इसको यहाँ से दे देते हैं प्रोडक्ट।
एंड जो हमने टेम्प लिस्ट क्रिएट की थी यहाँ पे हम बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट कर देंगे टेम्प लिस्ट। तो मैंने इसको नेम दे दिया है is equal to new array list. तो आप देखोगे यहाँ पे हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। मैं तो सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देता हूँ। अभी हम क्या करेंगे, कंडीशन लगा देंगे। ओके, टू कंडीशन और की लगा देंगे if search text dot length, अगर सर्च टेक्स्ट की लेंथ जीरो है इज इक्वल टू, या फिर और पास कर देंगे हम search text dot is empty. तो हमें इसमें क्या करना होगा, हम कंडीशन प्रोवाइड कर देते हैं। सबसे पहले इसमें temp list dot add all, यहाँ से हम लिस्ट को पास कर देंगे। तो जो हमने लिस्ट यहाँ पे नेम दे दी थी वही हमने पास कर दिया। ओके, मैं अभी इसको सेमी कॉलम से क्लोज कर देता हूँ। ये होने के बाद अभी हमें वर्क करना होगा नीचे में, ये जो आपको कोड दिखाई दे रहा है, सॉरी हम सबसे पहले इफ एंड एल्स के भी कंडीशन को कम्प्लीटली इंप्लीमेंट कर देंगे। तो हमने इफ के कंडीशन को तो इंप्लीमेंट कर दिया है, अभी हम एल्स की भी कंडीशन प्रोवाइड कर देते हैं। एल्स ब्रैकेट हम डाल देंगे, फॉर सबसे पहले यूज करेंगे हम फॉर लूप, प्रोडक्ट आइटम, जितने भी आइटम है हम इसको सबसे पहले कॉल करेंगे आइटम लिस्ट फुल। ओके, ये होने के बाद हम कंडीशन अगेन इंप्लीमेंट करेंगे फॉर लूप में, if item dot get title dot to lower case dot contains हम प्रोवाइड कर देंगे, dot contains and search text जो दिखाई दे रहा है आपको वो हम पास कर देंगे। ये जो आपको सर्च टेक्स्ट स्ट्रिंग में प्रोवाइड हो रहा है इसी को हम पास कर देंगे। ओके, इसके बाद अभी हम क्या करेंगे, इसमें एक कंडीशन प्रोवाइड कर देंगे टेम्पलेट डॉट आइटम के नेम से, ऐड एंड आइटम को हम पास कर देंगे। तो आप देख सकते हो हमने इफ एंड एल्स की कंडीशन इंप्लीमेंट कर दी है। अभी हमें सबसे पहले नीचे आ जाना है, आपको रिटर्न नल ही यहाँ पे प्रोवाइड कर देना है, ये ध्यान में रखना आपको। तो अभी हमारा कंप्लीटली यहाँ का वर्क हो चुका है। तो अभी यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले सेमी कॉलम दे देना है, तो यहाँ का एरर भी रिजॉल्व हो जाएगा। तो हम अभी रिटर्न नल के नीचे आ जाएंगे एंड इसको सबसे पहले रिमूव कर देंगे एंड यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट करेंगे filter result, filter results is equal to new filter result एंड हम यहाँ पे पास कर देंगे filter results dot values. Okay, ये होने के बाद is equal to temp list को पास कर देंगे हम एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देंगे। हम यहाँ से रिटर्न पास कर देंगे, जो भी यहाँ पे फिल्टर रिजल्ट था उसको पास कर देंगे, फिल्टर रिजल्ट। तो आप देख सकते हो जो भी एरर था वो कम्प्लीटली अभी रिजॉल्व हो चुका है। तो बट यहाँ पे अगेन कुछ एरर शो हो रहा है, तो हम सबसे पहले देख लेंगे एरर क्या शो हो रहा है। तो यहाँ पे हम देख सकते हो हमने इस सेमी कॉलम को क्लोज नहीं किया, इसलिए एरर शो हो रहा था। तो हमारा अभी वर्क हो चुका है यहाँ का। अभी हमें जाना होगा ऑन पब्लिश रिजल्ट में एंड यहाँ पे कुछ कोड टाइप करना होगा प्रोडक्ट लिस्ट डॉट क्लियर के नेम से एंड सेमी कॉलम से इसको अच्छे से क्लोज करना है एंड यहाँ पे हम लिख देंगे product list dot add all and हम यहाँ पे पास कर देंगे जो फिल्टर रिजल्ट यहाँ पे है, नेम दिया था हमने फिल्टर रिजल्ट, यही आपको पास कर देना है यहाँ पे filter results dot values. Okay, but यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने इसको कास्ट नहीं किया। तो सबसे पहले हम इस पे क्लिक करेंगे and cast parameter to Java utils, इस पे हम क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हो जो भी एरर था वो कम्प्लीटली रिजॉल्व हो जाएगा। इसको क्लोज कर देना है सेमी कॉलम से एंड यहाँ पे प्रोवाइड कर देना है नोटिफाइड डेटा सेट चेंज। ये होने के बाद आपको अभी एक्टिविटी मेन में आ जाना है। तो मैं सबसे पहले मेन एक्टिविटी में आ जाता हूँ एंड इसके नीचे मैं कोड टाइप कर देता हूँ search view dot set on query text listener. Okay, आपको इसको सिलेक्ट कर देना है एंड न्यू यहाँ पे टाइप कर देना है एंड इसके बाद जैसे हम ओ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने खुद ब खुद सर्च व्यू की कंप्लीटली मेथड इंप्लीमेंट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे खुद ब खुद मेथड इंप्लीमेंट हो चुका है। तो मैं यहाँ पे एडेप्टर को प्रोवाइड कर देता हूँ, एडेप्टर, बट यहाँ पे एडेप्टर शो नहीं हो रहा है। तो एडेप्टर को शो करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम पब्लिक कर देंगे। तो मैं इसको कंट्रोल एक्स कर देता हूँ यहाँ से एंड यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। ओके, बट इसको सेमी कॉलम हमें देना पड़ेगा एंड हम क्या करेंगे, जो हमने कंट्रोल एक्स किया था जहाँ से, हम वहाँ पे एडेप्टर प्रोवाइड कर देंगे। तो मैं यहाँ पे एडेप्टर लिख देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ का एरर रिजॉल्व है एंड हम अभी एडेप्टर को भी कॉल करेंगे तो खुद ब खुद डिटेक्ट कर लेगा। तो हम एडेप्टर को भी लिख के देखते हैं तो देख सकते हो यहाँ पे एडेप्टर अभी शो हो रहा है। Adapter dot get filter dot filter and इसमें हम ऑब्जेक्ट को क्रिएट कर देंगे एस डॉट टू स्ट्रिंग के नेम से।
ओके, एंड हम रिटर्न में फॉल्स ही प्रोवाइड कर देंगे। तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। अभी हम सबसे पहले मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर देते हैं हमारे प्रोजेक्ट के साथ एंड देखते हैं कि हमारा जो सर्च व्यू है वो इम्प्लीमेंट हुआ है क्या नहीं हुआ है। तो मैं जल्दी से कनेक्ट कर देता हूँ अभी। तो अभी आप देख सकते हो मैंने अभी मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर दिया है। तो मैं अभी रन ऐप पे क्लिक करता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है Gradle finish in 16 second and यहाँ पे अभी इंस्टॉलिंग भी प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। मीन्स थोड़ी देर में हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप लॉन्च हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन शो हो रही है book app powered by Rohit. Okay, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा रिसाइकलर व्यू भी ओपन हो चुका है एंड हमारा बुक ऐप भी ओपन हो चुका है। यहाँ पे जो हमने अभी अभी सर्च व्यू इम्प्लीमेंट किए थे वो इम्प्लीमेंट हो चुका है। तो मैं अभी सर्च व्यू पे क्लिक कर देता हूँ एंड मैं अभी टाइप कर देता हूँ 2। तो आप देख सकते हो अभी सर्च व्यू काम नहीं कर रहा है, तो ठीक है। तो 2 जैसे हमने सर्च किए एंड 3 जैसे सर्च किए यहाँ पे सर्च नहीं हो रहा है। तो हमसे एक मिस्टेक हो चुकी है, तो मैं आपको सबसे पहले कोड में बता देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एडेप्टर डॉट गेट फिल्टर जो हमने इम्प्लीमेंट किया है वो ऑन क्वेरी टेक्स्ट चेंज में करना है, ना कि हमें टेक्स्ट सबमिट में करना है। ओके, तो मैं इसको कंट्रोल वी से कट कर देता हूँ एंड यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अभी अगेन मैं रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे सेम प्रोसेस हो जाएगी, यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम तो ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगेन मैसेज आ चुका है ग्रेडल बिल्ड फिनिश। तो यहाँ पे इंस्टॉलिंग अगेन प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है लॉन्च सक्सेस का एंड हमारे इसमें ऐप लॉन्च हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन भी शो हो रही है, same book app powered by Rohit. तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा रिसाइकलर व्यू भी शो हो रहा है। तो मैं अभी सर्च बार पे सर्च क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं अभी सर्च करके देखता हूँ 2। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी हमारा सर्च व्यू कम्प्लीटली वर्क कर रहा है। तो अभी मैं क्लोज कर देता हूँ इसको एंड अभी मैं 7 टाइप कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो बुक 7 आ चुका है। अभी मैं 8 कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो बुक 8 भी आ चुका है। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ एंड अभी मैं 9 पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखो हमारे इसमें कोई 9 नहीं है, इसलिए कोई डेटा शो नहीं हो रहा है। तो आई होप गाइज अभी आपको समझ में आया होगा कि सर्च व्यू को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं हमारे ऐप में। तो आई होप गाइज आपको अभी ये सीरीज समझ में आई होगी कि हमने बुक ऐप कैसे क्रिएट किया होगा। तो ऐसे ही सीरीज आपको चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना एंड हम नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही लाने वाले हैं दूसरे सीरीज में। तो मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।